हेलो दोस्तों वेलकम मेरा नाम है हरबंदी सिंग स्वागत है आपका इजी लेक्टॉनिक फार व्यू में आज मैं आपको डायोड के बार में पढ़ाऊंगा डायोड क्या होते हैं कितने तरह के होते हैं इसकी क्या एप्लिकेशन्स हैं बिल्कुल हिंदी में सरल भाशा में प हम इसे डायोड बोलते हैं ठीक है दो डाय मसल टू और आयोड मतलब ओडी मतलब लेक्ट्रोड तू लेक्ट्रोड होते हैं चलो देखिए तू तर्म दो टर्मिन एक्ट्रोनिक कंपोनेंट है यह एक ही दिशा में करंट फ्लो करता है इसमें तो आज लोंग आज दा ऑपरे एक डैसिक डेफिनेशन हैस कि के वह एक लैक्तानिक डिवाइज है जाई electronic कंपोनेंट है जो एक ही दिशा में करया अगिक है यज बोल्ट अब आइडियल वोल्ट डायोड की बात करते हैं कि आइडियल डायोड में गया होता आइडियल डायोड में जीरो रिजिस्टेंस इन वान डायक्शन जो इसकी डायक्शन है एक एक डायक्शन है उसमें जीरो रिजिस्टेंस होता है इंफानाइट रिजिस्टेंस होत होता है एक टर्मिनल है एक पॉजिटिव टर्मिनल है एक नेगटिव टर्मिनल है जो यह वाला एरो कप जब जहां से शुरू होता है यह पॉजिटिव है और यह बैरियर नेगटिव शो करता है चलिए आगे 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 है एपियन जंक्शन विद ओपन टर्मिन ओपर टर्म n-type में negative होंगे ठीक है यह है पॉजिटिव और यह है इस तरह नेगिटिव और जो बीच वाला हिस्सा है यहां से यहां तक यह है बैरियर इसे बोलते हैं हम depletion reason इसमें जो इसमें होल्स में positive का मैनिम कम जो यहां पर कम charges होंगे माइनस के माइनस के इस एरिये में तो इस एरिये में कम charges होंगे positive के तो यह दोनों मिलके minority carriers मिलके depletion reason बनाते हैं जिसे हम depletion reason या barrier भी बोलते हैं यह देखिए negative में high concentration of electron और positive में high concentration of HR P side holes positive charge को holes बोलते हैं और बीच में बीच का है holes from P side and electrons from inside यह दोनों होते हैं जो के एक form करते हैं depletion reason को ठीक है depletion reason मतलब एक barrier बनाते है करण को flow ना कराने के लिए ठीक है forward और दूसरी reverse forward में देखिए अगर हम यह यह अगर हम पॉज यह बैटरी की positive side पी को पी को लगा दें तो और negative side n को लगा दें तो उसे हम बोलते हैं forward wise ठीक है और देखिए पी टाइब में ज्यादा तर मतलब यह जो सर्कल है यह सारे positive है और यह minority carrier है वो negative है ठीक है whole शो कर रहे हैं ध्यान से देखिए जो blue है इसमें लिखा हुआ पॉजिटीव साइड है यह electrons है यह वाले तो ज्यादा इस रीजन में ज्यादा तर पॉजिटीव है पॉजिटीव चार्ज सिंपल सी ज्यान देखिए इस रीजन में ज्यादा तर क्या है यह देखिए फिर एक ट typ को दो रट्रड को शो किया हुआ है तो अगर पॉजिटीव को पॉजिटीव लगादे नेगचीव को नेगचिव लगादे तो फॉरवर्ड़ वाई जह और रिवर्ड़ वाई थैसा करने से एगडरीजन बहुत बने लगता है यहां से लेके यहां तक जो depletion reason है तो बहुत जादा बढ़ने लगता है तो current flow नहीं करता है इस forward bias में ही current flow करता है इसमें current नहीं फ्लो करता यही इसकी definition है diode की आगे diode characteristics क्या है देखिए यहाई है zero point ठीक है zero यहां से voltage यह है current voltage और current जब हम voltage बढ़ाते हैं तो current बढ़ता है एक limit तक बहुत कम current होता है ठीक है यहां तक बहुत कम current होता है लेकिन इसके बाद current बहुत ही तेजी से बढ़ने लगता है ठीक है यह forward characteristics है यह यह वाली हमारी forward characteristics है और यह है हमारी reverse characteristics reverse characteristics में हम बोल्टेज इंक्रीज reverse में reverse side अगर voltage increase करेंगे तो कुछ समय तक leakage current बढ़ता है मतलब जो minority carriers की वज़ा से होता है लेकिन उसके बाद एकदम से current increase हो जाता है लेकिए इंक्रीज हो जाता है इसमें breakdown होता है यह से reverse breakdown कहते हैं जीनो ब्रेकडाउन जाब जीनो डायोड में होती है इसमें अवलांज ब्रेकडाउन होती है ठीक है और देखिए यह जो कम से कम voltage होती है जहां से एकदम से current बढ़े तो जर्मेनियम का अगर डायोड बनाया तो इसमें 0.3 की होगी और silicon का बनाया तो 0.7 volt होगी यह यहां पे देखिए यह पी एंड यंड पी एंड जंक्शन डायोड का इसमें पाजिटिव नेगटिव बनाया गया यह भी एक सिंबल है और यह भी एक देखिए यह भी एक सिंबल आनोड का थोड भी लिए देते हैं पाजिटिव नेगटिव भी लिए यह सिंपल्स ही है इसमें फर्स्ट यह फर्स्ट कोड़ेंट पॉजिट फॉर्बर वाइस है यह रिवर्स क्रेक्टर सिक्स है चलिया कि टाइप साथ डायोड बहुत रहा किया कुछ मैंने शो की होए है इसकी वज़ा है फोटो में आपक सिखने लेर होती है यह स्टेप्रेकवरिय डायोड इसके बाद लेजर डायोड को डिक्त करते हैं। उसके बाद टैनर डायोड व्मक्रिया सबढ़ है नहीं की बिल्कुल ऑफ्लाइशन बताओ बहुत अच्छा बिकासे बताओं अभार Makes me के Rectifier में है डायोड का काम बहुत एक अगर रैक्टिफायर का आगे बताऊंगा मैं आग सरके डायग्राम सब कुछ अगली वीडियो में तो रेक्टिफायर यह ए है अप्लिकेशन क्लिपर, क्लैंपिंग, रिवर्स करन्ट, सरकेट्स में, लॉजिकल गेट्स वहते हैं, वहा वह नहीं होते जो हम नीद में देखते हैं अपने वह नहीं होते हैं जो हमें सोने ही देखिए ये एपी जी अब्दुलकलाम का कोट है बहुत ही अच्छा चलिए धन्यवाद अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करिएगा सब्सक्राइब जरूर करिएगा चलो चलिए धन्यवाद जाहिं जावारत